नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel for your success में। दोस्तों, घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के आपने हमारे जनवरी से लेकर मार्च 2021 के संस्करण का सार संग्रह, MCQ और Explanation विडियो आपने देख लिए होंगे। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इस आई बटन पर क्लिक करके आप उन सभी वीडियो को जाकर देख सकते हैं। 2020 की प्लेलिस्ट भी आपको इस आई बटन पे जाके मिल जाएगी। इस वीडियो हम घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के अप्रैल 2021 के संस्करण का संस्करण में से 65 प्लस MCQs का वीडियो आपके लेकर आए हैं, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करना, जिससे जब भी हमारा अगला वीडियो अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, इस वीडियो हम एक और इनोवेशन इस वीडियो से स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमारे जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट होते हैं उनकी काफ़ी डिमांड और उनकी रिक्वेस्ट के बाद अब हमने क्वेश्चन और आंसर को इंग्लिश मीडियम में भी इसमें लेना शुरू कर दिया, जो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा जो इंग्लिश मीडियम के बैकग्राउंड से स्टूडेंट्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो 65 प्लस MCQs अप्रैल 2021 के संस्करण में से। पहला क्वेश्चन शुरू होता है, हाल ही में सीआरपीएफ के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? सीआरपीएफ के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार। Recently who has been given the additional charge of director general of CRPF? Right answer इसका ऑप्शन ए होगा Kuldeep Singh. Director general of CRPF बने हाल ही में। इनका फोटो देख सकते हैं स्क्रीन पर, कुलदीप सिंह। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, आईएएस आईपीएस अधिकारी कुलदीप सिंह को प्रमुख एपी माहेश्वरी के सेवानिवृत्त होने के बाद सीआरपीएफ महानिदेशक यानी डीजी का अतिरिक्त प्रभार उनको दे दिया गया है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है, जिसकी अनुमानित संख्या लगभग 3.25 लाख कर्मी है। इसे प्रमुख आंतरिक सुरक्षा बल के रूप में नामित किया गया है। सीआरपीएफ का मुख्यालय नई दिल्ली भारत में है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का जो गठन है यानी सीआरपीएफ का गठन 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, हाल ही में जारी ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में पहले स्थान पर कौन सा शहर है? Which city ranks first in ease of living index 2020? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, बेंगलुरु। बेंगलुरु यहाँ पर ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में पहले स्थान पर शहर है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। बेंगलुरु आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा सरकार के ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पर उभरा है। 111 शहरों में से पुणे दूसरे स्थान पर रहा, अहमदाबाद तीसरे स्थान पर रहा है।
मिलियन प्लस आबादी वाली श्रेणी में बेंगलुरु इस श्रेणी में पहले स्थान पर रहा। मिलियन से कम जो श्रेणी है आबादी में इस समूह में शिमला को ईज ऑफ लिविंग में सर्वोच्च स्थान दिया गया है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले दुनिया के तीसरे बल्लेबाज कौन बने हैं? Who has become the third player to score six sixes in an over of a cricket? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर option B, Kieron Pollard. Kieron Pollard जो कि वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं इसके बारे में। किरण पोलार्ड ने एक ओवर में छह छक्के लगाकर श्रीलंका के खिलाफ खेली जा रही तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मैच में वेस्टइंडीज को चार विकेट से जीत लाई थी। पोलार्ड ने भारत के पूर्व बल्लेबाज युवराज सिंह के टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक ओवर में छह छक्के मारने वाले अब दूसरे बल्लेबाज बन गए हैं, जबकि किसी अंतर्राष्ट्रीय मैच में हर्षल गिब्स और युवराज सिंह दो के बाद तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं जो एक ही ओवर में छह छक्के मारने वाले खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय होने पर उनका आपका नया नाम क्या रखा गया है? What is the new name of the recently merged Lok Sabha TV and Rajya Sabha TV? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, संसद टीवी। अब लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मर्ज होने के बाद इसका नाम अब रखा गया है संसद टीवी। इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। राज्यसभा और लोकसभा टेलीविजन चैनल को क्रमशः संसद के ऊपरी और निचले सदनों की कार्रवाई को प्रसारित करते हैं, जो एकल इकाई को उनको मिला दिया गया है। इस नए चैनल का नाम अब संसद टीवी के नाम रखा गया है। यह परिवर्तन एक मार्च 2021 से प्रभावी हो गया है। उन्नीस सौ छियासी बैच के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी रवि कपूर को एक साल के लिए संसद टीवी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में उनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में अभ्यास एक्स डेजर्ट फ्लैग सिक्स में भारतीय वायुसेना हिस्सा लेगी, इसका आयोजन कौन सा देश में होगा? In which country the joint exercise Ex Desert Flag 2020 will be held? Right answer होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन यहाँ पर C, UAE. Ex Desert Flag six जिसमें भारतीय वायुसेना हिस्सा लेगी, यह यूएई में इसका आयोजन होना है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। भारतीय वायुसेना Indian air force Al Dhafra airbase UAE में तीन से लेकर 27 मार्च 2021 तक आयोजित की गई एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग सिक्स में भाग ले रही है। एक्स डेजर्ट फ्लैग संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना द्वारा आयोजित एक वार्षिक बहुराष्ट्रीय वृहत बल नियोजन युद्ध अभ्यास है। इस अभ्यास में संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, सऊदी अरब, दक्षिण कोरिया और बहरीन की वायुसेनाएं भी इसमें दिखाई देंगी। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया गया है? When is World Wildlife Day celebrated? विश्व वन्यजीव दिवस। आंसर यहां पर ऑप्शन ए हो जाएगा, तीन मार्च को।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। पृथ्वी पर मौजूद वन्य जीवों, वनस्पतियों के सुंदर और विविध रूपों को मनाने के लिए हर साल 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के रूप में मनाया जाता है। 2021 में विश्व वन्य जीव दिवस वन और आजीविका सतत लोग और ग्रह नामक थीम के साथ मनाया गया है। वर्ल्ड लाइफ डे 3 मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय योग उत्सव का आयोजन कहाँ हुआ है? Where is the International Yoga Festival organized recently? Right answer option B, Rishikesh में। हाल ही में ऋषिकेश में आयोजित किया गया है अंतर्राष्ट्रीय योग उत्सव। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। ऋषिकेश में अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव का उद्घाटन उत्तराखंड के कृषि मंत्री सुबोध उनियाल और अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के प्रमुख नरेंद्र गिरी और पतंजलि योगपीठ के अध्यक्ष आचार्य बालकृष्ण ने किया। यह महोत्सव उत्तराखंड पर्यटन विकास बोर्ड और गढ़वाल मंडल विकास निगम द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। तो ऋषिकेश में आयोजित किया जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश कोवैक्स वैक्सीन पाने वाला पहला देश बना है? Which country became the first to receive the Covax vaccine? उस देश का क्या नाम है? आंसर यहां पर हो जाएगा option C, Ghana. Important fact देख लेते देख लेते हैं। घाना दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा बनाई गई एस्ट्राजेनेका वैक्सीन की 6 लाख खुराक की डिलीवरी के साथ संयुक्त राष्ट्र समर्थित कोवैक्स पहल के माध्यम से अधिग्रहित टीके उन्होंने प्राप्त किए हैं। घाना उन बानवे निम्न और मध्यम आय वाले देशों में से एक है जो कोवैक्स के माध्यम से मुफ्त में टीके प्राप्त कर रहे हैं। घाना के राष्ट्रपति हैं नाना अकुफो अडो उनका नाम है और राजधानी है घाना की अकरा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, हाल ही में किसे देश ने आर्कटिका एम सैटेलाइट लॉन्च किया है? किस देश ने आर्कटिका एम सैटेलाइट को लॉन्च किया है? Which country has launch recently Arktika M satellite? उस देश का क्या नाम है? तो आंसर इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर बी, रूस। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। रूसी अंतरिक्ष निगम जो एजेंसी है रॉसकॉस्मोस इसका नाम है, जिन हाल ही में आर्कटिक की जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए अपना पहला उपग्रह सफलतापूर्वक उन्होंने लॉन्च किया है। आर्कटिका एम नामक उपग्रह को 28 फरवरी 2021 को कजाकिस्तान के बैकोनूर कॉस्मोड्रोम से सोयूज 2.1 बी वाहक रॉकेट के साथ उसको लॉन्च किया गया था। यह उपग्रह परिचालन, मौसम विज्ञान और जल विज्ञान समस्याओं को हल करने के लिए जानकारी एकत्रित करने और आर्कटिक क्षेत्र में जलवायु और पर्यावरण की निगरानी में मदद करेगा यह आर्कटिका एम उपग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, हाल ही में जारी गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? Who has won the best film award at the Golden Globe Award 2021? Right answer option यहाँ पर हो जाएगा option A, Nomadland film का नाम है, यहाँ पर देख सकते हैं आप।
यहाँ पर आप इसका Pdf डाउनलोड करके इस फिल्म के जो भी अवार्ड यहाँ दिए गए हैं उसको आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। तो आप इसका Pdf डाउनलोड कर लेना। इससे रिलेटेड और जितने क्वेश्चन बन सकते हैं तो वो सभी आपको इस Pdf में मिल जाएंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। हाल ही में इसरो ने किस देश के अमेजोनिया वन उपग्रह को लॉन्च किया है? ISRO launched Amazonia one satellite is related to which country? किसका है ये अमेजोनिया वन? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर option C, Brazil. Important fact देखते हैं। स्पेस एजेंसी इसरो, जो कि भारतीय स्पेस एजेंसी है, ने हाल ही में वर्ष के पहले मिशन ब्राजील के अमेजोनिया वन को अंतरिक्ष यान से 18 अन्य उपग्रहों को सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया। पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी PSLV C fifty one को सतीश धवन स्पेस सेंटर के पहले लॉन्च पैड से उठाया गया था। छह सौ सैंतीस किलोग्राम का यह अमेजोनिया वन जो भारत से प्रक्षेपित होने वाला पहला ब्राजीलियाई उपग्रह है। Next question number 12, Khelo India national winter games के दूसरे संस्करण का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? Where is the second edition of Khelo India national winter games being organised? Right answer option यहां पर बी हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में आयोजन किया जा रहा है Khelo India national winter games के दूसरे संस्करण का। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दूसरे Khelo India national winter games के उद्घाटन सत्र को संबोधित किया। जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में विश्व प्रसिद्ध स्की रिसॉर्ट गुलमर्ग में खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण आयोजित किया जा रहा है। इन खेलों का आयोजन जम्मू और कश्मीर खेल परिषद, जम्मू कश्मीर के शीतकालीन खेल संघ के सहयोग से केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा किया गया है। खेलों में खेल गतिविधियों में alpine skiing, Nordic ski, snowboarding ski, पर्वतारोहण, आइस हॉकी, आइस स्केटिंग और आइस स्टॉक आदि शामिल होंगे। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री हैं Kiren Rijiju. Next question number 13, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगाने की मंजूरी प्रदान की गई है? In which union territory was president's rule implemented recently? Right answer हो जाएगा यहां पर option B, Puducherry. Important fact देखते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पुडुचेरी के मुख्यमंत्री वी नारायण स्वामी के इस्तीफे के बाद पुडुचेरी विधानसभा को भंग करने और केंद्र शासित प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगाने की मंजूरी दे दी है। नारायण स्वामी सरकार ने विधानसभा में बहुमत खो दिया था। अब इस अब इस मंजूरी के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के पास भेजा जाएगा। राष्ट्रपति से मंजूरी मिलने के बाद केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी विधानसभा को भंग कर दिया जाएगा। इससे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में और मार्च जुलाई के बीच में पुडुचेरी में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था, जब जेडी और डीएमके गठबंधन सरकार गिर गई थी। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में किसे table tennis federation of India का अध्यक्ष फिर से चुना गया है? Who has recently been elected president of the Table Tennis Federation of India, TTFI जिसे शॉर्ट में कहते हैं। आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, दुष्यंत चौटाला। इनका नाम राइट आंसर हो जाएगा दुष्यंत चौटाला। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। दुष्यंत चौटाला को दोबारा चार साल की अवधि के लिए table tennis federation of India का अध्यक्ष उनको चुना गया है। उन्हें 24 फरवरी 2021 को हुई टीटीएफआई यानी कि table tennis federation of India की चौरासीवीं वार्षिक बैठक के दौरान सर्वसम्मति से उनको चुना गया था। ये वर्तमान में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी हैं। बत्तीस वर्षीय दुष्यंत चौटाला को जनवरी 2017 में पहली बार टीटीएफआई का अध्यक्ष उनको चुना गया था, जिससे वे table tennis federation of India के इतिहास में सबसे कम उम्र के अध्यक्ष भी बने थे Dushyant Chautala. Next question number 15, हाल ही में कुशीनगर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का लाइसेंस मिला है, यह किस राज्य में है? Kushinagar airport is in which state which has recently got the status of international airport? Right answer हो जाएगा यहां पर ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है कुशीनगर एयरपोर्ट। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश में निर्माणाधीन कुशीनगर हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन के लिए विमानन नियामक महानिदेशालय डीजीसीए से आवश्यक मंजूरी मिल गई है। एक बार चालू होने के बाद कुशीनगर हवाई अड्डा राज्य में तीसरी कार्यात्मक अंतर्राष्ट्रीय सुविधा बन जाएगी। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में दो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, एक लखनऊ में, दूसरा वाराणसी में। कुशीनगर हवाई अड्डा लुम्बिनी, श्रावस्ती और कपिलवस्तु में कई बौद्ध तीर्थ स्थलों के निकटतम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रूप में काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, हाल ही में कौन सा देश 2020-21 में भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार देश बना है? 2021 के लिए which country has become India's top trade partner for the year 2020-21? Answer होगा यहां पर ऑप्शन ए, चीन। चीन भारत का 2020-21 में सबसे बड़ा शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश बना है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। चीन ने 2020 में भारत के शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश के रूप में अपना स्थान पुनः प्राप्त कर लिया है, जो कि 2018-19 के बाद से संयुक्त राज्य अमेरिका के पास था। भारत और चीन के बीच दो तरफा व्यापार वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी के साथ संघर्ष और चीन विरोधी बढ़ती भावनाओं के बावजूद 2020 में 77.7 बिलियन डॉलर रहा। वाणिज्य मंत्रालय के अस्थायी आंकड़ों के अनुसार भारत अमेरिका द्विपक्षीय व्यापार 75.9 बिलियन डॉलर रहा। इस बीच यूएई भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है। एक नंबर पर चीन है, दूसरे नंबर पर अमेरिका, तीसरे नंबर पर है यूएई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17, हाल ही में होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखा गया है, यह किस राज्य में है? Hoshangabad. Hoshangabad has been renamed as Narmadapuram, to which state it belongs to? Answer इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर बी, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है होशंगाबाद, जिसका नाम अब बदलकर नर्मदापुरम रखा गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। मध्य प्रदेश राज्य के होशंगाबाद शहर का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखा जाएगा। इसकी घोषणा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने होशंगाबाद में आयोजित नर्मदा जयंती कार्यक्रम के दौरान की। पहले होशंगाबाद का नाम एक हमलावर होशंग शाह के नाम पर रखा गया था, जो मालवा का पहला शासक था। हालांकि राज्य की जीवन रेखा नर्मदा नदी के नाम पर अब शहर को नर्मदापुरम कहा जाएगा। Next question number 18, Khelo India universities games 2021 के दूसरे संस्करण का आयोजन कहां पर होगा? Where will the second edition of Khelo India University Games will be held? Right answer option B, Karnataka. Karnataka में आयोजन होगा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज गेम के दूसरे संस्करण का। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज गेम यानी कि KIUG 2021 का दूसरा संस्करण कर्नाटक में आयोजित होने वाला है। यह घोषणा कर्नाटक के मुख्यमंत्री श्री BS Yediyurappa और केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री किरण रिजिजू द्वारा की गई थी। KIUG को एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज के साथ साझेदारी में जैन डीम्ड यूनिवर्सिटी बेंगलुरु द्वारा होस्ट किया जाएगा। खेल वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स नॉर्म्स के अनुसार अंडर 25 आयु वर्ग में आयोजित किए जाते हैं। KIUG यानी कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज गेम के पहला संस्करण भुवनेश्वर में आयोजित किया गया था फरवरी 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, हाल ही में विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? The world largest cricket ground Motera stadium has been renamed after which leader? Right answer इसका हो जाएगा ऑप्शन बी, नरेंद्र मोदी। भारतीय प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी। इंपॉर्टेंट फैक्ट, भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरे टेस्ट की मेजबानी करने के लिए नव पुनर्निर्मित के साथ दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच वहां पर आयोजित किया। स्टेडियम के बारे में, स्टेडियम को मोटेरा स्टेडियम के रूप में जाना जाता है। अहमदाबाद में आयोजन स्थल पर पहली बार 1980 के दशक में खेला गया था, लेकिन हाल ही में इसका पुनर्निर्माण किया गया है और इसमें अब बैठने की क्षमता 1,10,000 दर्शकों की है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, हाल ही में सैंतालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन किस राज्य में हुआ है? Recently in which state the 47th Khajuraho dance festival organised? Answer इसका राइट हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश में। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। सैंतालीसवें खजुराहो नृत्य महोत्सव खजुराहो मध्य प्रदेश में इसका आयोजन हुआ, जो भारतीय शास्त्रीय नृत्य परंपरा पर आधारित है। महोत्सव में खजुराहो मंदिर भव्यता, धरणी और कला प्रेमियों की हलचल के साथ जीवंत होते हैं। पहले दिन का कार्यक्रम गीता चंद्रन और उनकी मंडली द्वारा भरतनाट्यम प्रदर्शन और दीपक महाराज के द्वारा कथक प्रदर्शन के द्वारा समर्पित हुआ। यह उत्सव प्रत्येक वर्ष छतरपुर जिले में स्थित खजुराहो के शानदार शहर में आयोजित किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने इंद्रधनुष थ्री का शुभारंभ किया है, इसका संबंध किससे है? The union health minister has launched Indradhanush three, with whom it is related? ये किससे संबंधित है इंद्रधनुष थ्री? आंसर हो जाएगा राइट यहाँ पर ऑप्शन बी, टीकाकरण से संबंधित है। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने देश भर में टीका कवरेज को विस्तार करने के लिए समग्र मिशन इंद्रधनुष थ्री को लॉन्च किया है। यह योजना 2014 में देश के सभी नागरिकों को सस्ती और सुलभ स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। इसका उद्देश्य दो वर्ष से कम उम्र के सभी बच्चों के साथ साथ सभी गर्भवती महिलाओं को आठ वैक्सीन और रोकथाम योग्य बीमारियों के खिलाफ टीकाकरण करना है। बीमारियां कौन कौन सी हैं? जिसमें diphtheria, whooping cough, tetanus, poliomyelitis, तपेदिक, खसरा, मेनिनजाइटिस और हेपेटाइटिस बी बीमारियों के लिए टीकाकरण अभियान है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, हाल ही में किस देश के ने आधिकारिक तौर पर पेरिस जलवायु समझौते में वापसी की है? Which country has officially return to the Paris climate change agreement? Right answer हो जाएगा यहाँ पर option B, America. Important fact देखते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन की अध्यक्षता में संयुक्त राज्य अमेरिका ने हाल ही में पेरिस जलवायु समझौते में वापसी की है। इससे पहले नवंबर 2020 में अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आदेश पर समझौतों से वह अलग हो गए थे। 2015 में लैंडमार्क पेरिस जलवायु समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे, जिसका मुख्य उद्देश्य है ग्लोबल वार्मिंग को दो से लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, हाल ही में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? पुरुष वर्ग में who has become the winner of the Australian Open tennis tournament 2020 in men's category? Answer हो जाएगा राइट यहाँ पर ऑप्शन बी, नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पर। पुरुषों के एकल फाइनल में नोवाक जोकोविच ने अपने नौवें ऑस्ट्रेलियाई ओपन क्राउन को डैनियल मेदवेदेव को हराकर जीता है। ये यहाँ पर है नोवाक जोकोविच। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? Who has become the winner of the Australian Open 2020 table tennis tournament women's category? Answer यहाँ पर राइट हो जाएगा option A, Naomi Osaka, Japan की खिलाड़ी हैं। स्क्रीन पर देखते हैं फोटो इनका। टेनिस में जापान की नाओमी ओसाका ने 20 फरवरी 2021 को ऑस्ट्रेलियन ओपन फाइनल 2021 के महिला एकल गेम में अमेरिकी जेनिफर ब्रैडी को हराकर अपना चौथा ग्रैंड स्लैम जीत लिया है। ओसाका के लिए चार ग्रैंड स्लैम खिताब में दो ऑस्ट्रेलिया ओपन खिताब हैं और दो यूएस ओपन खिताब उनके पास हो गए हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में किस शहर को 2020 tree city of the world की मान्यता दी गई है? Which city has recently been recognized as the tree city of the world 2020? Answer हो जाएगा राइट यहाँ पर ए, हैदराबाद।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद को संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन और ऑर्बर डे फाउंडेशन द्वारा शहरी वनों के विकास और रख रखाव की प्रतिबद्धता के लिए 2020 ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड के रूप में मान्यता दी गई है। हैदराबाद अब तक ट्री सिटी के रूप में मान्यता प्राप्त करने वाला भारत का एकमात्र शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, हाल ही में मंगल ग्रह पर किस स्पेस एजेंसी का परसेवरेंस रोवर उतरा है? Which space agency's Perseverance rover has landed on Mars? Right answer हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी, नासा। नासा का यह रोवर है जो हाल ही में मंगल ग्रह पर उतरा है। स्क्रीन पर आप इसकी फोटो देख सकते हैं। पृथ्वी से 292.5 मिलियन मील की यात्रा के बाद नासा का परसेवरेंस रोवर सुरक्षित रूप से मंगल ग्रह पर उतरा है। रोवर लगभग 300 मिलियन मील की यात्रा कर रहा है क्योंकि इसने 6 महीने पहले पृथ्वी को यहाँ पर छोड़ दिया था। नासा का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में है और नासा की स्थापना 1 अक्टूबर 1958 को की गई थी। ये है वो रोवर जिसका आप स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं। परसेवरेंस इसका नाम है, नासा के द्वारा भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, अबू धाबी में होने वाला नेवडेक्स 2021 और आईडेक्स 21 भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज इसमें शामिल होगा इस अभ्यास में? Which Indian Navy ship will be included in the NAVDEX 21 and IDEX held in Abu Dhabi? Answer इसका हो जाएगा right option B, INS Pralay. Important fact देखते हैं यहाँ पर। भारतीय नौसेना का जहाज प्रलय जो कि 20 फरवरी से 25 फरवरी 2021 तक नौसेना रक्षा प्रदर्शनी यानी कि नेवल डिफेंस एग्जीबिशन जिसे शॉर्ट में नेवडेक्स कहते हैं और अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी जिसे इंटरनेशनल डिफेंस एग्जीबिशन आईडेक्स 2021 कहते हैं, भाग लेने के लिए संयुक्त अरब अमीरात में अबू धाबी पहुंच गया था। इस क्षेत्र की अग्रणी अंतर्राष्ट्रीय नौसेना और रक्षा प्रदर्शनियों में से एक है यह नेवडेक्स 21 और आईडेक्स 21। आईएनएस प्रलय की भागीदारी भारत के स्वदेशी जहाज निर्माण की ताकत को प्रदर्शित करेगी, जो माननीय प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण के अनुरूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, हाल ही में आईपीएल 2021 में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? आईपीएल 2021 के who has become the most expensive player in IPL 2021 auction? Answer हो जाएगा right option C, Chris Morris. Screen पर फोटो देख सकते हैं क्रिस मॉरिस का। चेन्नई में इंडियन प्रीमियर लीग 2021 की नीलामी में पूर्व रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के सुपरस्टार और साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिस मॉरिस को राजस्थान रॉयल्स ने 16.25 करोड़ में उनको खरीदा है। आईपीएल 2020 में ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस 15.5 करोड़ रुपए में बिके थे, तो उनके बाद अब सबसे महंगे खिलाड़ी बिकने वाले हैं वो हैं क्रिस मॉरिस।
Next question number 29, Skoch chief minister of the year 2020 का अवार्ड किसे दिया गया है? Who has become the Skoch chief minister of the year 2020? Award किसे दिया गया है? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी हो जाएगा, वाई एस जगन मोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी को Skoch chief minister of the year पुरस्कारों में सम्मानित किया गया है। यह पुरस्कार आंध्र प्रदेश के तड़ेपल्ली में व्यक्तिगत रूप से अध्यक्ष स्कॉच समूह समीर कोचर द्वारा सीएम को प्रदान किया गया। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी और राज्यपाल हैं Vishwabhushan Harichandan. Next question number 30, हाल ही में धिंग एक्सप्रेस के नाम से प्रसिद्ध किस धावक को असम सरकार ने पुलिस उपाध्यक्ष नियुक्त किया है उनको? Which runner known as the Dhing Express has been appointed as the DYSP of police by the government of Assam? उनका क्या नाम है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हिमा दास। स्क्रीन पर आप फोटो देख सकते हैं हिमा दास की। स्टार स्प्रिंटर हिमा दास को असम सरकार ने पुलिस उपाध्यक्ष, उपाधीक्षक नियुक्त किया है। असम से धिंग एक्सप्रेस के नाम से मशहूर 21 वर्ष की दास फिलहाल एनआईएस पटियाला में अभ्यास कर रही हैं। 2018 एशियाई खेलों में महिलाओं की 400 मीटर की दौड़ में रजत जीतने वाली है ये। स्क्रीन पर फोटो देख सकते हैं हिमा दास का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, हाल ही में मांडू महोत्सव का आयोजन किस राज्य में हुआ है? Mandu Mahotsav, recently in which state Mandu festival has been organised? Answer हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर सी, मध्य प्रदेश। मांडू महोत्सव देख सकते हैं आप, 13 से लेकर 15 फरवरी को आयोजन इसका किया गया था। 3 दिवसीय प्रसिद्ध मांडू महोत्सव 13 फरवरी 2021 को मध्य प्रदेश के धार जिले में ऐतिहासिक शहर मांडू में शुरू हुआ। इस महोत्सव का समापन 15 फरवरी 2021 को होगा, हो गया है। यह उत्सव मध्य प्रदेश की राज्य सरकार द्वारा प्राचीन मांडू शहर के प्रत्येक पहलू को दिखाने के लिए आयोजित किया जाता है, जिसमें भोजन, संगीत, इतिहास और विरासत, कला और शिल्प आदि शामिल हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जल संरक्षण अभियान जलाभिषेकम शुरू किया है? Jalabhishekam. Which state government had recently started water conservation campaign Jal Abhishekam? उस राज्य का क्या नाम है? आंसर हो जाएगा option C, Madhya Pradesh. Important fact देखते हैं। मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने जलाभिषेकम नामक एक जल संरक्षण अभियान शुरू किया है, जिसके तहत सत्तावन हजार से अधिक जल संरचनाओं का निर्माण किया गया है। इस अभियान का उद्घाटन केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वर्चुअली किया था। स्क्रीन पर फोटो देखते हैं, शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय रक्षा मंत्री Rajnath Singh.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, हाल ही में भारतीय नौसेना ने ट्रोपेक्स नामक अभ्यास का आयोजन कहां पर किया है? Where has the Indian Navy organised an exercise called TROPEX? जगह का नाम है ऑप्शन ए हिंद महासागर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, द्विवार्षिक ट्रोपेक्स यानी जिसका पूरा नाम हो जाएगा theatre level operational readiness exercise का उद्देश्य नौसेना के आक्रामक होने के साथ साथ रक्षा क्षमताओं को मान्य करना और हिंद महासागर में शांति और स्थिरता को बढ़ावा देने के अलावा समुद्र क्षेत्र में राष्ट्रीय हितों की रक्षा करने के लिए इस अभ्यास का आयोजन भारतीय नौसेना के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34, हाल ही में होप अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश ले लिया है, यह किस देश का है होप अभियान? Recently the spacecraft Hope has entered the orbit of Mars, is belong to which country? Answer हो जाएगा यहाँ पर option C UAE. Important fact, संयुक्त अरब अमीरात यूनाइटेड अरब अरब अमीरात के अंतरिक्ष यान होप ने मंगल ग्रह के आसपास की कक्षा में प्रवेश कर लिया है। यूएई, संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत संघ, यूरोप और भारत के बाद अंतरिक्ष यान को मंगल की कक्षा में लॉन्च करने वाला पांचवा देश बन गया है। कक्षा में अंतरिक्ष यान के सफल प्रक्षेपण के साथ यूएई के वैज्ञानिक अब ग्रह के वायुमंडल का अध्ययन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, हाल ही में राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021 का आयोजन कहां पर हुआ है? राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021, राइट आंसर यहां पर हो जाएगा option, where is the national horticulture fair 2020 organised? Answer होगा यहाँ पर बी, बेंगलुरु। बेंगलुरु में आयोजन किया गया है राष्ट्रीय बागवानी मेला 2021 के लिए। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने 8 फरवरी को बेंगलुरु में राष्ट्रीय बागवानी मेला एनएचएफ 2021 का उद्घाटन वर्चुअल मोड पर किया था। Indian Institute of Horticultural Research द्वारा 5 दिवसीय इस कार्यक्रम का आयोजन 8 से लेकर 12 फरवरी तक बेंगलुरु के हेसरघट्टा स्थित अपने आईआईएचआर कैंपस में किया गया था। इस वर्ष की थीम रखी गई है राष्ट्रीय बागवानी मेला की horticulture for startup and stand up India. Next question number 36, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ लालंदर यानी कि सतूट बांध निर्माण समझौता किया है? Recently with which country India has entered into an agreement on Lalandar Shahtoot dam construction? Answer हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, अफगानिस्तान के साथ। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, भारत और अफगानिस्तान ने अफगानिस्तान में काबुल नदी की एक सहायक नदी पर सतूट बांध, लालंदर बांध के निर्माण के लिए वीडियो टेलीकॉन्फ्रेंसिंग पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। लगभग 300 मिलियन डॉलर की लागत वाली यह परियोजना भारत और अफगानिस्तान के बीच न्यू डेवलपमेंट पार्टनरशिप का एक हिस्सा होगी। भारत अफगानिस्तान मैत्री बांध यानी कि सलमा बांध के बाद, जिसका उद्घाटन जून 2016 में किया गया था, यह अफगानिस्तान में भारत द्वारा बनाया जा रहा दूसरा बड़ा बांध है। लालंदर बांध या सतूट बांध से इसका नाम है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 37, हाल ही में किस राज्य ने अपना पहला पक्षी महोत्सव कलरव का उद्घाटन किया है? Kalrav. Recently which state has organised its first bird festival Kalrav? उस राज्य का क्या नाम है? आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बिहार। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर फोटो। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जमुई जिले में स्थित नागीनगटी पक्षी अभ्यारण्य में राज्य के पहले पक्षी महोत्सव कलरव का उद्घाटन किया। यह महोत्सव राज्य के पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन विभाग द्वारा पक्षियों, विशेष रूप से प्रवासी पक्षियों के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करने के लिए आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, हाल ही में किस राज्य ने शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए सांस अभियान शुरू किया है? सांस अभियान। Which state has started a Saans campaign to reduce infant mortality rate? शिशु जो मृत्यु दर है उसको कम करने के लिए यह अभियान किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मध्य प्रदेश के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट, मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य विभाग ने social awareness and action to neutralise pneumonia successfully यानी कि सांस अभियान शुरू किया है। अभियान का मुख्य उद्देश्य शिशुओं में निमोनिया के कारण मृत्यु दर को कम करना है। सामाजिक जागरूकता अभियान के तहत एक रणनीति बनाई जा रही है जिससे चिकित्सा कर्मचारियों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, हाल ही में 14वां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव का आयोजन किस देश में किया गया है? Where was the 14th International Children's Film Festival held? Answer उसका हो जाएगा option C, Bangladesh. Important fact देखते हैं, बांग्लादेश में 14वां अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव ढाका में इसका आयोजन किया गया। बांग्लादेश के चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी द्वारा आयोजित 7 दिवसीय समारोह के दौरान 37 देशों की एक सौ उनचालीस फिल्मों को विभिन्न स्थानों पर दिखाया गया। भारत के कार्यक्रम के दौरान बांग्लादेश के अलावा Bharat, Armenia, America, UK, Ireland, Japan और चीन की फिल्में दिखाई गई थी। और सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था डच फिल्म जैकी और उपजैन को। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। हाल ही में भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्तकर्ता कौन बने हैं? Who became India's first COVID nineteen vaccine recipient? Answer हो जाएगा option A, Manish Kumar.
यहाँ फोटो देख सकते हैं स्क्रीन पर, मनीष कुमार भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्त करता है। 16 जनवरी 2021 को पीएम मोदी ने देशव्यापी टीकाकरण अभियान को हरी झंडी दिखाई, जिसके बाद दिल्ली में स्वच्छता कार्यकर्ता मनीष कुमार 2000 को भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। मनीष कुमार को दिल्ली के एम्स में इंजेक्शन दिया गया था, जहां केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन भी मौजूद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, हाल ही में किस इस्लामिक देश ने महिलाओं को मेडिकल सेना, मेडिकल सेवा सशस्त्र बलों में प्रवेश की अनुमति 2021 में दे दी है? An Islamic country allowed women to enter the medical services and armed forces in Feb दो हज़ार, Feb 2021. उस कंट्री का क्या नाम है? आंसर हो जाएगा यहाँ पर option B, Saudi Arab. Next question, हाल ही में अमेरिका रूस ने स्टार्ट संधि को कितने वर्ष के लिए बढ़ा दिया है? How many years has the US and the Russia START treaty been extended? कितने वर्ष के लिए बढ़ा दी गई है स्टार्ट संधि को? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर 5 वर्षों के लिए बढ़ाया गया है इस संधि को। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, विश्व की दो सैन्य महाशक्तियां अमेरिका व रूस ने परमाणु हथियारों को सीमित करने के लिए किए गए अपने परमाणु आयुध समझौतों की अवधि को अगले 5 वर्ष के लिए बढ़ाने का निर्णय फरवरी 2021 में लिया है। फरवरी 2021 में समाप्त हो रही इस संधि को 5 वर्ष के लिए बढ़ा के अब 2026 तक के लिए इस संधि को बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, हाल ही में एफ ए टी एफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में कब तक के लिए बने रहने का निर्णय लिया है? How long has the FATF decided to let Pakistan remain in the grey list? Answer हो जाएगा इसका यहाँ पर ऑप्शन ए, जून 2021 तक के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 44, जल जीवन मिशन शहरी के अंतर्गत पहले चरण में कितने शहरों में पायलट प्रोजेक्ट के आधार पर पेयजल सर्वेक्षण फरवरी 2021 में शुरू किया गया है? In the first phase in how many cities who started the drinking water survey Feb 2021 on pilot basis? यानी 2021 में किन शहरों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में पेयजल सर्वेक्षण शुरू किया जाएगा, कितने शहरों में? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन, ऑप्शन 10। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ब्लूमबर्ग द्वारा जारी नवीनतम इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? Which place is India in the latest innovation index 2021 released by Bloomberg? Answer यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, 50वें स्थान पर है भारत यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46, आर्थिक समीक्षा 2020-21 जो कि 29 जनवरी 2021 को संसद में पेश की गई थी, इसके संबंध में कौन सा तथ्य सही है? Which fact is correct in this regard economic review 2020-21 presented in the parliament on 29 January 2021। चार ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं, तो इसके अंदर जो ऑप्शन डी है वो राइट हो जाएगा यहाँ पर, जिसके अंदर वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की वास्तविक जीडीपी विकास दर 11% रहेगी। कृषि की विकास दर वित्त वर्ष 2021 के लिए 3.4% आंकी गई है और वित्त वर्ष दो हज़ार बीस, इक्कीस बाईस के दौरान उद्योग और सेवा के क्षेत्र में क्रमशः 9.6% और 8.8% की कमी का अनुमान लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, हाल ही में विश्व आर्द्र दिवस कब मनाया गया है? When the recently world humid day celebrated? Answer हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ए, 2 फरवरी को मनाया गया है विश्व आर्द्र दिवस। इसकी थीम रखी गई थी आर्द्र भूमि और जल, यानी वेटलैंड्स एंड वाटर नाम थीम इसकी रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? When is world cancer day celebrated recently? Answer हो जाएगा यहाँ पर इसका ऑप्शन बी, 4 फरवरी को यहाँ पर मनाया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं थीम रखी गई है I am and I will. Next question number 49, हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? When recently national science day has been celebrated? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया गया है? आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए होगा, 28 फरवरी को हाल ही में मनाया गया था राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। थीम रखी गई है इस बार की future of science technology innovation of education skill and work. Next question number 50, हाल ही में कोमेंग जल विद्युत परियोजना चर्चा में थी, यह किस राज्य में स्थित है? कोमेंग जल विद्युत परियोजना, Kameng hydro electric project located in which state? Option यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन इसका बी, अरुणाचल प्रदेश। कामेंग जल विद्युत परियोजना, यह विद्युत परियोजना जिसे रन ऑफ द रिवर योजना के नाम से भी विकसित किया गया था, जो अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी कामेंग जिले में स्थित है। इस परियोजना के लिए 536 मीटर के ग्रॉस हेड के माध्यम से बिचोम और टेंगा नदी, जो कि दोनों की कामेंग नदी की उपनदियां हैं, कि पानी के प्रवाह को उपयोग में लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा स्वीकृत की गई लखवाड़ बहुउद्देशीय परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन से हैं? The state benefiting from the Lakhwar multipurpose project कौन कौन से वो राज्य हैं? तो आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पर उपयुक्त सभी, जिसके अंदर हम देख सकते हैं यहाँ पर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश, इन सभी राज्यों को राज्य इस योजना से लाभान्वित होंगे।
इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। उत्तराखंड की 300 मेगावाट की लखवाड़ बहुउद्देशीय परियोजना को केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने अपनी मंजूरी 4 फरवरी को दी है। यमुना नदी पर स्थित इस परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया है। इस परियोजना से उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश को सिंचाई और पेयजल आपूर्ति के साथ ही विद्युत उत्पादन भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52, हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने व्हाट्सएप की तर्ज पर कौन सा इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म बनाया है? Which instant messaging app has been created by National Informatics Centre similar to WhatsApp? Answer इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, संदेश नामक ऐप को लॉन्च किया गया है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा। हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने व्हाट्सएप की तर्ज पर संदेश नामक इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। यह नया प्लेटफॉर्म मौजूदा सरकारी इंस्टेंट मैसेजिंग सिस्टम GIMS का अपग्रेडेड वर्जन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? Who has recently become the head of the National Commission of Scheduled Castes? Answer हो जाएगा यहाँ पर विजय सांपला। इनका फोटो देख सकते हैं स्क्रीन पर, विजय सांपला। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री विजय सांपला को राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष उनको बनाया गया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग एक भारतीय संवैधानिक निकाय है जिसे अनुसूचित जातियों के शोषण के खिलाफ सुरक्षा प्रदान करने के लिए बनाया गया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना के संबंध में प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 338 में दर्ज किए गए हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना 19 फरवरी 2004 को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? Who has recently become the head of the International Solar Alliance? Answer इसका ऑप्शन ए, अजय माथुर। इनका फोटो देख सकते हैं, अजय माथुर। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस ने डॉक्टर अजय माथुर को आईएसए का महानिदेशक रूप में उनको घोषित किया है। डॉक्टर अजय माथुर इस पद पर उपेंद्र त्रिपाठी का स्थान लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के राष्ट्रपति द्वारा 2015 में कॉप 21 के दौरान शुरू की गई थी। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, हाल ही में खेल के क्षेत्र में पद्मश्री 2020 किसे देने की घोषणा की गई है? Who has announced to give the Padma Shri 2020 in the field of sports? Answer यहाँ पर ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी, यानी कि इन सभी को यहाँ पर दिया गया है पद्मश्री खेल के क्षेत्र में। और आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके पूरी देख सकते हैं कि पद्मश्री अवार्ड किन किन जनों को किस क्षेत्र में दिया गया है। तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, आपके काफ़ी हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56, निम्न में से किसे पद्म भूषण 2020 मरणोपरांत दिया गया है? Which of the following has been posthumously awarded the Padma Bhushan 2020? यानी कि हम कह सकते हैं कि मरणोपरांत किसे दिया गया है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी ऑप्शन डी होगा, उपयुक्त सभी, जिसके अंतर्गत तरुण गोगोई, रामविलास पासवान और केशुभाई पटेल को मरणोपरांत पद्म भूषण दिया गया है। Pdf डाउनलोड करके आप इनको सभी को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 57, हाल ही में पुरुषों के टेस्ट मैच में पहली बार महिला अंपायर कौन बनी है? Who become the first female umpire in the men's test match? Right answer option A, Claire Polasek इनका नाम है, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं क्लेयर पोलास्क। ऑस्ट्रेलिया की क्लेयर पोलास्क ऑस्ट्रेलिया, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरे टेस्ट में चौथे अंपायर की भूमिका निभाकर पुरुषों के टेस्ट मैच में अंपायर बनने वाली पहली महिला अधिकारी बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, निम्न में से किसे पद्म विभूषण 2020 दिया गया है? Who among the following has been announced to give Padma Vibhushan 2020? Answer हो जाएगा राइट यहाँ पर ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, जिसमें Shinzo Abe, SP Balasubramaniam, Narendra Singh Kapany सभी को ही दिया गया है। आप यहाँ देख स्क्रीन को इसको डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को, और आज आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, हाल ही में Khelo India ice hockey tournament का आयोजन कहाँ पर हुआ है? Where has the Khelo India ice hockey tournament recently been held? कहाँ पर हुआ था? आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर A, Kargil. Next question number 60, हाल ही में 3 से लेकर 5 फरवरी को एरो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? एरो इंडिया 2021 का आयोजन, आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी, बेंगलुरु में हाल ही में आयोजन किया गया है एरो इंडिया 2021 का, आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61, वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर है? वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020, which country ranks first in the global democracy index 2020? Answer इसका ऑप्शन ए होगा, नॉर्वे देश पहले स्थान पर रहा है वैश्विक लोकतंत्र सूचकांक 2020 में, और सूचकांक पहले स्थान पर नॉर्वे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम इसमें, हाल ही में भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? What is the India's position in the corruption perception index 2021, जिसे सीपीआई कहते हैं? आंसर इसका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत का 86वां स्थान है भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक 2020 में। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक सीपीआई में 180 देशों में से भारत का 86वां स्थान है। 2019 की तुलना में इस वर्ष भारत का स्थान 6 पायदान खिसक गया है। न्यूजीलैंड और डेनमार्क भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक में संयुक्त रूप से पहले स्थान पर हैं, जबकि सोमालिया और दक्षिण सूडान संयुक्त रूप से अंतिम स्थान पर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60, हाल ही में भारत का पहला जेंडर पार्क कहां पर बना है? Where will, where will India's first gender park will be built? कहां पर बनाया जाएगा? आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, केरल में भारत का पहला जेंडर पार्क बनाया जाएगा। केरल सरकार के द्वारा इसको बनाया जाएगा। पार्क जेंडर इक्वलिटी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दूसरे संस्करण के अवसर पर कार्यात्मक भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64, हाल ही में जर्मन वॉच के द्वारा जारी ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में सर्वाधिक प्रभावित देश कौन सा है? According to the Global Climate Risk Index 2021 released by the German Watch, which is the most affected country? उस कंट्री का क्या नाम है सबसे ज्यादा प्रभावित है जो? आंसर हो जाएगा option A, Mozambique. German Watch द्वारा प्रकाशित ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स में 2021 में भारत को जहां पर 10 सबसे अधिक प्रभाव, प्रभावित देशों में से सातवें स्थान पर रखा गया है, वहीं सबसे प्रभावित देश जो है वो मोजाम्बिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जर्मन वॉच के द्वारा जारी ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? Which is the position of India in the global climate risk index release by the German Watch? Answer इसमें हो जाएगा भारत का सातवां स्थान भारत को मिला है। जो शीर्ष प्रभावित देश है उसमें सातवां स्थान भारत का है, पहले स्थान पर मोजाम्बिक है। ठीक दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जरूर वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना और चैनल को नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। टेलीग्राम का लिंक है यहाँ पर, इसको ज्वाइन करके आप सारे Pdf डाउनलोड कर सकते हैं और Pdf का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से एक अगली वीडियो में। धन्यवाद।